नमस्कार दोस्तों, Arallywood पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस वीडियो में देखिएगा क्या बात होने वाली है। देखिए फाइनेंस मिनिस्ट्री का हम आपको नया स्कीम के बारे में बताएंगे, न्यू स्कीम फाइनेंस मिनिस्ट्री का क्या कुछ है, और साथ ही साथ moratorium को लेके फाइनेंस मिनिस्ट्री का को, ऐसा कौन सा स्कीम है जिनके तहत आपको बेनिफिट मिलता है ईएमआई पे करने के लिए। ठीक है, ध्यान से देखिएगा इसमें, और वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। चलिए बात करते हैं, यदि आप Arallywood पर फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ से सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन, वीडियो को लाइक शेयर, कुछ पूछना हो कमेंट, और किसी तरह का Premium Support के लिए आपके लाइफ में किसी तरह का loan, moratorium, credit card, banking, finance, credit score, anything, या आपकी ऑनलाइन अर्निंग से रिलेटेड, या आपके पास पैसा क्यों नहीं रहता है, ऐसा क्या काम करेंगे जिनसे आपके पास पैसा बचने लगेगा, पैसा सेविंग होने लगेगा, और ऐसी कौन-कौन सी समस्या है, और सबसे बड़ी समस्या दोस्तों क्या है, फाइनेंस, यानी Financial Problem, पैसे की प्रॉब्लम, पैसे की दिक्कत परेशानी। तो इन सब चीज़ों से रिलेटेड आपको पे-, Premium Support, प्रीमियम सॉल्यूशन मिलता है। व्हाट्सअप कर लीजिए और इधर कॉल वगैरह कर लीजिएगा, व्हाट्सअप कर लीजिए, आपको अपडेट आ जाएगा। साथ ही साथ वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो अपॉइंटमेंट का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से अपॉइंटमेंट ले सकते हैं और उसके बाद आपको ऑटोमेटिक कॉल आ जाएगी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, और आपकी समस्या हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ सोल्व। चलिए बात करते हैं दोस्तों, आखिर फाइनेंस मिनिस्ट्री का ऐसा कौन सा स्कीम है जिसके तहत आपको moratorium मिलता है, ईएमआई पर राहत मिलती है, और साथ ही साथ उस, उस स्कीम के बारे में आप सभी लोग बहुत टाइम से कमेंट करके पूछ रहे थे। चलो हम लोगों ने सोचा चलो बता देते हैं, आप लोग बहुत परेशान हैं। चलिए सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में वेबसाइट दिया हुआ है, ऊपर में ओ, ओ, ओपन कर लीजिए उसको, Arallywood डॉट कॉम, ठीक है, वो ऊपर में मिल जाएगा All Bank NBFC का लिंक वाला। उसको ओपन करने के बाद दोस्तों इस पेज पर आ जाइएगा। आपको मालूम है ECLGS पर भी बात करेंगे और साथ ही साथ जिसके तहत moratorium extension पर भी बात करेंगे, और फाइनेंस मिनिस्ट्री का जो स्कीम है और उसका लाइव सबूत दिखाने वाले हैं, बैंक कैसे आपको, NBFC कैसे आपको हाथ जोड़कर आपका welcome कर रहा है ये आपको moratorium और Restructuring देने के लिए। अभी लाइव जिंदा सबूत दिखाएंगे, जिंदा, इसीलिए वीडियो को मिस मत कीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते पेज को ओपन करते जाइए, ओपन करते जाइएगा दोस्तों, यहाँ पर मिलने वाला है आपको पूरा का पूरा फाइनेंस मिनिस्ट्री भारत सरकार का स्कीम। इस स्कीम का नाम है दोस्तों ECLGS 4.0। इसका मतलब ये हुआ जो इससे पहले ECLGS 3.0 भी आ चुका है, ठीक है, और इसके तहत आपको टू इयर्स का moratorium extension, टू इयर्स का moratorium मिलता है और ECLGS 4.0 के तहत। और फाइनेंस मिनिस्ट्री ने 30 मई 2021 को इस स्कीम को अपडेट किया था और इसके तहत आप बेनिफिट ले सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं 30 सितंबर 2021 तक, ठीक है। और इसका पहले जो प्रीवियस एप्लीकेशन का डेट था, फाइनल डेट था, लास्ट डेट था 30 जून 2021 तक ये था कि ये किसका, ये था 3.0 का, ठीक है। इस स्कीम के तहत दोस्तों ये न्यू स्कीम है <clears throat> ECLGS 4.0, इसके तहत आप 2 इयर्स का moratorium ले सकते हैं, एडिशनल लिक्विड एडिशनल क्रेडिट ले सकते हैं। और इसमें बहुत बहुत ये हम इसको हम बोल सकते हैं जो इंडिया का सबसे अजूबा, सबसे यूनिक, यानी सातवां आश्चर्य, सात आश सेवन वंडर्स तो पढ़ा ही होगा, और एटवां आठवां वंडर्स पढ़ लीजिए, जान लीजिए ये ECLGS scheme 4.0। इसको यदि आप समझ गए दोस्तों तो फिर आप समझ लीजिएगा जो बहुत कुछ समझ गए, क्योंकि ये इसके तहत इसको समझना बहुत जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। चलिए बात करते हैं, यहाँ पर सबसे पहले दिखाते हैं आपको, हम कोशिश करते देखते हैं यार, आपको लेकर आते हैं लाइव, हम आपको दिखाने वाले हैं। ज़रा मैं इसको पॉज करता हूँ, ठीक है, पॉज करते हैं फिर बताते हैं आपको। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों अब हम क्या करते हैं, आपको सबसे पहले देखिए ये जो ये पैराग्राफ ECLGS 4.0 के का है। अब यहाँ पर देखेगा जो ये, ये जो ये जो वेबसाइट दिया हुआ है दोस्तों, ये ECLGS की ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर कर दीजिए क्लिक। अभी हम लाइव सबूत आपको दिखाने वाले हैं, जिंदा सबूत, ध्यान देखिए, ध्यान से देखिएगा, वीडियो को मिस मत कीजिएगा, गलती से आगे पीछे मत होइएगा, छोड़ के नहीं जाना इधर बीच में छोड़ के। ये दोस्तों आता है भारत सरकार फाइनेंस मिनिस्ट्री DFS यानी department of finance financial services, national credit guarantee trustee company, ठीक है, ये भारत सरकार के ही अंडर है, फाइनेंस मिनिस्ट्री वित्त मंत्रालय, ठीक है, इसके अंडर, ठीक है। या इसके तहत आप दोस्तों यहाँ पर जब आप आओगे पेज के नीचे में तो आपको हम लाइव इसलिए दिखा देते हैं ताकि आप खुद से भी सर्च करके देख सकते हो, और देख तो लेंगे, किताब तो ले लोगे, लेकिन किताब के अंदर क्या पढ़ना, उसको पढ़ेंगे और टीचर के पास जाएंगे तो वो तो आपको बिना पढ़े ही समझा देगा, बता देगा। तो ये चीज़, सारी चीज़ हम आपका क्लियर कर देते हैं, फिर आपको कोई दिक्कत, ये वाली पढ़ लीजिएगा, ये अपडेट है, डाउनलोड कर लीजिएगा। अब आते हैं दोस्तों आपको बैंक कैसे दे, यानी इंडिया में जितने भी बैंक NBFC कंपनी है सब के सब आपको ECLGS scheme के तहत आपको बेनिफिट देगा। ये देखिए गूगल पर आपको हम इसलिए दिखा देते हैं ताकि आप देखो और आप इसका देखिए। सबसे पहले ये भारत सरकार का देखिए डिपार्टमेंट है, PIB press information bureau, ठीक है, ये भी जान लीजिए, इधर भी अपडेट है। अब देखिए आई ICI bank, देखिए ICI bank का यहाँ पर दिख रहा है दोस्तों emergency credit line guarantee scheme, ठीक है, ये भी आपको इसके तहत बेनिफिट दे रहा है। इसके तहत आखिर ECLGS 4.0 में क्या है, इसके तहत आप 2 इयर्स का moratorium ले सकते हैं। अभी बताएंगे कौन-कौन से Loan इसके तहत moratorium ले सकता है, आप देखते रहिएगा, वीडियो में मिस मत कीजिएगा आगे, ठीक है। ICI भी दे रहा है यहाँ पर, साथ ही साथ यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको HDBFS यानी यार जितने भी बैंक NBFC है सब देगा आपको, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए फाइनेंशियल एक्सप्रेस का भी यहाँ पर अपडेट है 30 मई का, हम लोगों ने भी बताया था 30 मई को ECLGS 4.0 government extend. अच्छा, ECLGS 4.0 के तहत एक और अपडेट है जो हम लोगों ने बताया था। यहाँ पर देखिए पहले इसका जो कवरेज था वो था दोस्तों 3 लाख करोड़ का, ठीक है। अब इसमें लग 1.5 लाख करोड़ और ऐड कर दिया गया है, ये कितना हो गया टोटल 4.5 लाख करोड़, ठीक है। अब ये चीज़ इसको समझिए बात को, जो उदय कोटक साहब हैं उन्होंने डिमांड किया था एक कॉन्फ्रेंस में, जो सरकार इस स्कीम ECLGS scheme के तहत जो कवरेज है ये तीन लाख करोड़ से बढ़ाकर फाइव लाख करोड़ कर दिया जाए। तो अब देखिए फाइव लैक्स करोड़ के अराउंड हो गया, यानी लगभग उतना ही हो गया, थोड़ा समझ के बात को लगभग मैं बता रहा हूँ, अप्रोक्स एग्जैक्ट है फोर पॉइंट फाइव लैक्स करोड़, ठीक है। अब यानी इसको ये सब बताने का मतलब ये है दोस्तों, जो आपको जितनी भी बैंक NBFC कंपनीज हैं, सभी बैंक NBFC कंपनीज आपको ECLGS के तहत बेनिफिट देगा, समझिए। ये देखिए Hdfc bank का लेते हैं, देश का सब सबसे बड़ा प्राइवेट सेक्टर का बैंक। देखिए इस H D Hdfc की ऑफिशियल वेबसाइट है, E C L G S four point zero, देखिए यहाँ पर ये भी आपको इसके तहत बेनिफिट दे रहा है। तो कहने का मतलब यहाँ पर देखिए ये सारी चीज़, अब आपको बैंक के पास अप्रोच करेंगे जहाँ भी आपका Loan है, बिजनेस Loan है या आपका, अब बताते हैं आखिर कौन कौन सा Loan इसके तहत आता है, फिर आपको थोड़ा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। चलिए अब आते हैं जरा यहाँ पर, देखिए यहाँ पर हम आपको बताते हैं, समझाते हैं आखिर कौन कौन सा Loan है। देखिए ECLGS के तहत दोस्तों सबसे पहला और सबसे पॉपुलर स्कीम देखिए PMMY, इसको क्या बोलते हैं, प्रधानमंत्री मुद्रा योजना, ये आ गया। दूसरा आ गया MSMEs Loan हो गया, ठीक है। इसके बाद तीसरा आ गया दोस्तों बिजनेस Loan, ध्यान से सुनिए बिजनेस Loan. इसके बाद आ गया दोस्तों बिजनेस Loan हो गया। इसके बाद आ गया दोस्तों इंडिविजुअल, इंडिविजुअल बिजनेस Loan, ठीक है, यानी एक व्यक्ति का बिजनेस है, यानी कोई कंपनी है, लिमिटेड, प्राइवेट लिमिटेड, प्रोपराइटर कुछ भी है, तो उन्होंने बिजनेस करने के लिए Loan लिया, बिजनेस Loan हो गया। अब एक व्यक्ति इंडिविजुअल है, उसका कुछ भी नहीं है, तो वो, वो भी ले लिया बिजनेस करने के लिए Loan, तो वो हो गया इंडिविजुअल बिजनेस Loan, ठीक है। और या आपका एक और हो गया आपका दूसरा कौन सा मुद्रा योजना बता दिया हमने, या आपका कोई भी आपका मुद्रा योजना में भी तीन स्कीम है, ठीक है, वो भी, यानी समझ लीजिए आप इसके तहत दुकान करने के लिए, शॉप करने के लिए कोई भी आपने Loan वगैरह लिया है और जो प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत है या फिर बिजनेस करने के लिए लिया है, इंडिविजुअली बिजनेस करने के लिए है, के लिए लिया है, वो सारा का सारा जो है दोस्तों आप इसके तहत ले सकते हैं। और भारत सरकार फाइनेंस मिनिस्ट्री ने तो इसमें तो कई सारे सेक्टर को भी ऐड कर दिया है इसमें, ठीक है। तो आप लोग इधर पढ़ के ओपन करके देख लीजिएगा, वीडियो ऐसे भी लगता है बहुत लंबा हो गया, आठ मिनट का हो गया, नौ आठ मिनट का हो गया, तो वीडियो को करना पड़ेगा फिनिश। अगले वीडियो में फिर डिटेल से बात करेंगे, फिर कुछ भी पूछना हो कमेंट करते रहिएगा। और loan moratorium, moratorium extension, earning से रिलेटेड परमानेंट सॉल्यूशन के लिए ये तो हो गई, लेकिन moratorium ले लोगे, रीस्ट्रक्चरिंग लो ले लेंगे आप लोग, लेकिन असली समस्या तो उसके बाद स्टार्ट होता है यदि आप एक भी ईएमआई रीस्ट्रक्चरिंग लेने के बाद फेल हो गया तो आपका रीस्ट्रक्चरिंग को बैंक तुरंत विथ इमीडिएट इफेक्ट कैंसिल कर देगा। ये चीज़ याद रखिएगा, रीस्ट्रक्चरिंग का पॉलिसी है ये, और ये कोई नहीं बताने वाला आपको, ठीक है। इन सभी चीज़ों को ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ किसी भी तरह का प्रॉब्लम चल रहा है आपकी लाइफ में तो उसका इमीडिएट सॉल्यूशन पाने के लिए आप हम लोगों का सर्विस ले सकते हैं। अभी 599 से स्टार्ट है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, व्हाट्सअप वगैरह कर लीजिए, कॉल वगैरह करना चाहे कॉल करके कर सकते हैं और लाइफ टाइम तक आपको सपोर्ट मिलता है। साथ ही साथ आपको बहुत सारी बेनिफिट मिलता है। कोई बिजनेस वगैरह करते थे वो डाउन हो गया, जॉब नहीं है तो आपको लगभग वो सारा सॉल्यूशन आप अभी आपको इस बजट में मिल जाएगा जो आपको चाहिए। और साथ ही साथ इसके अलावा किसी तरह का कभी भी कोई दिक्कत परेशानी आती है तो वो हम लोग तो प्रोवाइड करेंगे ही करेंगे। चलिए इसी के साथ वीडियो को कर देते हैं फिनिश। और यदि आप इस पर हम लोगों का किसी भी बैंक NBFC का अप्लाई वगैरह करना चाहते हैं तो अप्लाई भी कर सकते हैं और लिंक दिया हुआ है इसी पेज पर, आप लोग अप्लाई कर लीजिए। और इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you. अच्छा, और जाते जाते बता देते हैं आपको दोस्तों, जो इससे पहले जो वीडियो आई थी उस वीडियो को भी आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ पर पीट दिया तो इसको देखोगे तो आपको इसमें ढेर सारी चीज़ जानने को मिलेगा। यदि कोई बैंक NBFC का एजेंट या कोई भी एग्जीक्यूटिव आपको धमका धमकी नहीं दे सकता, पिटाई नहीं लगा सकती, पीट नहीं सकता, किसी को फिजिकली असॉल्ट नहीं कर सकता। यदि आपके साथ ऐसा किसी ने कर दिया है फिजिकली आपको, तो फिर आप किस तरह से उस आगे बढ़ सकते, प्रोसेस कर सकते हैं, तो आप वो चीज़ हम लोगों ने इसमें बताया हुआ है। इस वाले वीडियो को देख लीजिएगा। इसी के साथ इस वीडियो को कर देते हैं फिनिश दोस्तों। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, thank you.